Hello friends, welcome to e learning classes. Friends, आज है 16 अगस्त 2020 और 16 अगस्त के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, सारे क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल से मिलेगी। टेलीग्राम का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूँ, वहाँ से जाकर आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। चलो दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आज का, हाल ही में लगभग 17 लाख परिवारों को वित्तीय सहायता देने के लिए किस राज्य ने ओरुनोदोय योजना लागू करने की घोषणा की है? तो देखोगे ओरुनोदय योजना लागू करने की घोषणा की गई है, ऑप्शन है सी, असम सरकार के द्वारा। असम सरकार ने ओरुनोदय योजना लागू करने की घोषणा की है, जिसमें 17 लाख परिवारों को वित्तीय सहायता देगा। असम की बात करें, असम की राजधानी दोस्तों दिसपुर है। असम की राजधानी है दिसपुर। यहाँ के जो सीएम हैं उनका नाम है सर्बानंद सोनोवाल, सर्बानंद सोनोवाल। यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है जगदीश मुखी, जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर का नाम है। क्वेश्चन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन में देख लेते हैं क्या है। जैसे लिखा है, असम सरकार 2 अक्टूबर से ओरुनोदय योजना लागू करेगी। आगे इसमें दिया हुआ है, लगभग 17 लाख परिवारों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराने के उद्देश्य से असम सरकार राज्य में 2 अक्टूबर से ओरुनोदोय योजना लागू करने के लिए पूरी तरह तैयार है। आज गुवाहाटी में पत्रकारों से बातचीत में राज्य के वित्त मंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने बताया कि इस योजना के तहत लगभग के तहत आवश्यक वस्तुएं खरीदने के लिए पात्र परिवारों को 830 रुपये प्रति महीने दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि असम में यह सबसे बड़ी प्रत्यक्ष लाभ अंतरण योजना होगी। श्री शर्मा ने कहा कि इस योजना में इस योजना से प्रत्येक विधान, विधानसभा क्षेत्र के 15 से 17 हजार परिवारों को लाभ पहुंचेगा। श्री शर्मा ने कहा कि अनुरोधय योजना के लिए असम सरकार 210 करोड़ रुपए प्रति महीने वहन करेगी। तो पूरी इन्फॉर्मेशन है इस क्वेश्चंस की, अच्छे से पढ़ लेना है, देख लेना है, कोई क्वेश्चन कहीं से ना छूटे। क्वेश्चन नंबर दो पर आते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दो है, हाल ही में किस शहर की generic pharma company N S N group ने कोरोना वायरस से सस्ती दवा फेविलो लॉन्च की है? कोरोना वायरस की ये सेना करके की सस्ती दवा, दवा का नाम क्या है? फेविलो लॉन्च की है। तो ये किस शहर की जेनेरिक कंपनी ने की है? आंसर होगा इसका सी, बी, हैदराबाद। हैदराबाद की जो जेनेरिक कंपनी है, फार्मा कंपनी है, उसने कोरोना वायरस के लिए एक दवा लॉन्च की है जिसका नाम है फेविलो। तो क्वेश्चन नंबर दो का आंसर क्या है? बी। अब देख लेते हैं इसमें क्या है। जैसे लिखा हुआ है इसमें कोरोना वायरस भारतीय कंपनी एम एस एन ग्रुप ने लॉन्च की सबसे सस्ती दवा, तैंतीस रुपये होगी कीमत। आगे इसमें और क्या लिखा है, देश की तेज़ी से बढ़ते कोरोना वायरस के संक्रमण के बीच हैदराबाद की generic pharma company MSN group ने राहत की खबर लेकर आई है। कोरोना वायरस के उपचार में काम आ रही दवाइयों की बढ़ती मांग और उसके ऊँचे दामों को देखते हुए कंपनी ने सबसे सस्ती दवा फेविलो बाजार में उतार दी है। तो याद रखना, इसकी कीमत भी मैंने बता दी है आपको, तैंतीस रुपये। आगे देखोगे क्या है दोस्तों इसमें क्वेश्चन नंबर तीन, हाल ही में केंद्र सरकार को वित्तीय वर्ष 2019-20 के लिए किसने सत्तावन हजार एक सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? कितने? सत्तावन हजार एक सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए देने की घोषणा की है 2020-21 वित्तीय वर्ष के लिए केंद्र सरकार को कौन देगा? आंसर होगा ए, भारतीय रिजर्व बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक केंद्र सरकार को सत्तावन हजार एक सौ अट्ठाईस रुपये करोड़ रुपए देगा। अब देखो रिजर्व बैंक की बात है दोस्तों, तो हमारे देश में रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी 1935 के भारतीय शासन अधिनियम के तहत 1935 में हुई थी। उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था 1 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। इसके सबसे पहले जो गवर्नर बने थे उनका नाम था ओप्स रोन स्मिथ, और पहले जो भारतीय गवर्नर बने थे उनका नाम था सी डी देशमुख। क्या नाम था? सी डी देशमुख। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है कि सबसे पहले आरबीआई के भारतीय गवर्नर कौन थे? सी डी देशमुख, ठीक है। और इस टाइम पर कौन है भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर? इनका नाम है शक्तिकांत दास। अब देखो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन में है केंद्र सरकार को सत्तावन हजार एक सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए की सरप्लस मनी ट्रांसफर करेगा आरबीआई, जैसे मैंने बताया था। ओके, आगे देखोगे इसमें दिया हुआ है भारतीय रिजर्व बैंक के केंद्रीय बोर्ड ने लेखा वर्ष 2020 19-20 के लिए केंद्र सरकार को सत्तावन हजार एक सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए का अधिशेष हस्तांतरित करने की मंजूरी दे दी है। इसके अलावा बोर्ड ने आपात जोखिम बफर को 5.5 फीसदी पर कायम रखने का फैसला किया है। रिजर्व बैंक की ओर से जारी विज्ञप्ति के अनुसार गवर्नर शक्तिकांत दास की अगुवाई में शुक्रवार को हुई बोर्ड की बैठक में यह फैसला लिया गया। बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए हुई। यह रिजर्व बैंक के केंद्रीय बोर्ड की चौवनवीं बैठक थी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना कितना पैसा दिया है और क्या है इसमें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखोगे चार है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चार में है भारतीय मूल की किस महिला को अमेरिका में राष्ट्रपति पद के लिए अपना उम्मीदवार बनाया है? Very very most important question है, आ सकता है पेपर में। तो इसका आंसर होगा दोस्तों कमला हैरिस। सभी को पता होगा लगभग ये क्वेश्चंस काफ़ी हाईलाइट है। Option number D Kamala Harris को आ, बनाया गया है दोस्तों राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार। मैं इनकी एक पिक भी दिखा देता हूं आपको। ये है भारतीय मूल की कमला हैरिस, जिनको राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार अमेरिका में बनाया गया है। ओके दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ईमानदारी से कर चुकाने वालों के लिए किस नाम से आ, किस नाम के मंच की शुरुआत की है?
तो देखोगे एक मंच की शुरुआत की है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, जो ईमानदारी से कर्ज चुकाएँगे, कर चुका देंगे और टैक्स दे देंगे, तो उनके लिए जो मंच साझा किया है उन, उसका नाम है option number A, transparent taxation honouring the honest. Transparent taxation honouring the honest नाम से मंच लॉन्च किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, जिसमें ईमानदारी से कर चुकाने वालों के लिए राहत होगी। आगे क्वेश्चन पर आते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छः है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने महिलाओं के कल्याण के लिए Y S R Cheyutha scheme launch की है? तो महिलाओं के कल्याण के लिए Y S R Cheyutha scheme किसके द्वारा लॉन्च की गई है? आंसर होगा इसका बी, आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। आंध्र प्रदेश सरकार ने महिलाओं के कल्याण के लिए ये स्कीम लॉन्च की है। बात आंध्र प्रदेश की है दोस्तों, तो आंध्र प्रदेश की सबसे पहले बात करें तो आंध्र प्रदेश के सीएम का नाम है जगन मोहन रेड्डी, जगन मोहन रेड्डी। और यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है विश्व चंदन भूषण, विश्व विश्व चंदन भूषण भूषण यहाँ के कौन है? आ, गवर्नर का नाम है। आगे देखो क्वेश्चंस में क्या दिया हुआ है दोस्तों, महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए आंध्र प्रदेश सरकार की वाई एस आर चेयुता योजना, लाखों को मिलेगा लाभ। आगे इसमें दिया हुआ है दोस्तों, जैसे कि आंध्र प्रदेश की मोहन जगन मोहन रेड्डी सरकार ने राज्य की अल्पसंख्यक महिलाओं को सशक्त और आत्मनिर्भर बनाने के लिए वाई एस आर चेयुता नाम से एक स्कीम लॉन्च की है। इस स्कीम के अंतर्गत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़े वर्ग और अल्पसंख्यक समुदाय के 23 लाख से ज्यादा महिलाओं को लाभ मिलेगा। इस स्कीम के जरिए महिलाओं को बैंक से पिचहत्तर हजार रुपये का ऋण दिया जाएगा। बैंक इन लोगों को व्यापार बढ़ाने में आर्थिक मदद करेगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है मेरे ख्याल से ये क्वेश्चंस, आ भी सकता है पेपर में। क्वेश्चन नंबर देखो ये सात है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य के किसानों के लिए नई योजना की शुरुआत की है? तो देखो क्वेश्चन नंबर सात है और क्वेश्चन नंबर सात का आंसर मैं बता देता हूं आपको, सी है। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर सी है। गुजरात ने एक नई योजना की शुरुआत की है, उस योजना के बारे में मैं अभी बात करूंगा। पहले गुजरात के बारे में बात करें तो यहाँ के सीएम हैं विजय रूपानी, विजय रूपानी यहाँ के सीएम हैं। आचार्य देवव्रत यहाँ पर गवर्नर हैं, आचार्य देवव्रत यहाँ पर क्या है, गवर्नर हैं। अब देखो इसमें हम इंफॉर्मेशन क्या है, क्या योजना है उसको जान लेते हैं। देखो इसके तहत किसानों को उक्त स्थितियों में हुए नुकसान की भरपाई के लिए बिना कोई प्रीमियम दिए मुआवजा मिल सकेगा। गुजरात के मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य की नई योजना इस वर्ष के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का स्थान लेगी। हालांकि यह योजना केवल एक वर्ष के लिए ही लागू होगी। इस योजना के तहत राज्य सरकार कुल 4500 करोड़ रुपए खर्च करेगी। इस वर्ष खरीफ के मौसम में फसल बोने वाले किसानों को इस योजना का लाभ मिलेगा। क्षतिपूर्ति कब केवल तभी दी जाएगी जब फसल का नुकसान 33 प्रतिशत से अधिक होगा। मतलब योजना क्या है, अगर आपकी फसल को नुकसान हो जाता है तो सरकार आपको क्षतिपूर्ति देगी। ये योजना है सरकार की, ये गुजरात सरकार ने शुरू की है। आगे देखोगे क्वेश्चन नंबर आठ है दोस्तों, हाल ही में किस देश ने लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल से बचाव के लिए मिसाइल डिफेंस डिफेंस सिस्टम का सफल परीक्षण किया है? तो मिसाइल डिफेंस सिस्टम का सफल परीक्षण किया है, ऑप्शन नंबर है ए इजराइल ने। इजराइल ने लंबी दूरी की जो बैलिस्टिक मिसाइल होती हैं उनसे बचाव के लिए मिसाइल डिफेंस सिस्टम का परीक्षण किया है। बात इजराइल की है दोस्तों, तो सबसे पहले इजराइल की बात करें तो यरूशलेम यहाँ की कैपिटल है, यरूशलेम यहाँ की कैपिटल है, ठीक है। और देखोगे शेकल यहाँ की, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, शेकल, शेकल यहाँ की करेंसी है, ये कई बार पेपर में आ चुका है। बेंजामिन नेतन्याहू यहाँ के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है, बेंजामिन नेतन्याहू यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। शेकल याद कर लेना, इजरायली शेकल यहाँ की करेंसी है। आगे देखोगे इसमें दिया हुआ है जैसे कि इजराइल लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल से बचाव के लिए एक मिसाइल डिफेंस सिस्टम का सफल परीक्षण किया है। इस परीक्षण को अमेरिकी मिसाइल रक्षा एजेंसी के साथ मिलकर बुधवार रात को किया गया था। इसको एरो टू इंसेप्टर बताया गया है। परीक्षण के बाद देश के रक्षा मंत्री की तरफ से इसको पूरी तरह से सफल बताया गया है। तो ये इंफॉर्मेशन थी, याद रखोगे। क्वेश्चन नंबर नौ है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कर्म साथी प्रकल्प योजना की शुरुआत की है? कर्म साथी प्रकल्प योजना किसके द्वारा की गई है? आंसर होगा डी, पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल के द्वारा कर्म साथी प्रकल्प योजना की शुरुआत की गई है। देख लेते हैं इसमें पश्चिम बंगाल के बारे में। पश्चिम बंगाल की राजधानी सभी जानते हो कलकत्ता है। यहाँ की सीएम है ममता बनर्जी, ममता बनर्जी हैं और जगदीप धनखड़ यहाँ पर गवर्नर हैं। कौन है? जगदीप धनखड़, जगदीप धनखड़ यहाँ पर कौन है? गवर्नर हैं। अब देखो इंफॉर्मेशंस क्या है इसमें, जैसे लिखा हुआ है पश्चिम बंगाल कर्म सती का प्रकल्प योजना, यहाँ भी लिखा हुआ है 2020। आगे इसमें क्या लिखा हुआ है दोस्तों, आगे है पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा यु, युवाओं के समृद्ध विकास के लिए ममता बनर्जी के नेतृत्व में कई योजना शुरू की गई हैं। इस क्रम को आगे बढ़ाते हुए राज्य सरकार द्वारा अपने वार्षिक बजट के दौरान कर्म सती प्रकल्प योजना शुरू की गई है। यह योजना राज्य में रोजगार सृजन के उद्देश्य से शुरू की गई है, जिसके तहत युवाओं को स्वरोजगार के लिए बैंकों से सस्ती दरों पर ऋण की उपलब्धता सुनिश्चित करे की जाएगी। कर्जा सॉरी कर्मा सती प्रकल्प योजना के माध्यम से राज्य सरकार हर साल एक लाख युवाओं को अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए ऋण प्रदान करेगी। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, योजनाएँ तो पेपर में बहुत आती हैं, इसलिए ध्यान से पढ़ा करो इनको। क्वेश्चन नंबर देखोगे दस है दोस्तों, हाल ही में माइक्रोवेव डिवाइस अतुल्य का अनावरण किसने किया है?
माइक्रोवेव डिवाइस अतुल्य का अनावरण इंपॉर्टेंट रहेगा ये भी क्वेश्चंस। आंसर है इसका ए नितिन गडकरी। नितिन गडकरी के द्वारा माइक्रोवेव डिवाइस अतुल्य का अनावरण किया गया है। आ, देख लेते हैं इसमें है क्या एक्चुअल में। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कोविड 19 को विघटित करने के लिए विकसित किया गया माइक्रोवेव सेटरलाइजर अतुल्य। आगे देखोगे इसमें लिखा हुआ है जैसे कि पुणे के defence institute of advance technology द्वारा अतुल्य नाम का एक माइक्रोवेव सेटलाइजर स्टरलाइजर विकसित किया गया है। माइक्रोवेव स्टेरलाइजर अतुल्य 56 डिग्री से 60 डिग्री सेल्सियस तापमान में विभेदकारी हीटिंग की मदद से कोविड 19 वायरस का विघटन करेगा। तो ये है अतुल्य, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आज का टुडे क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में हमेशा की तरह देना है। हाल ही में अलेक्जेंडर लुकाशेंको शेंको किस देश के छठी बार राष्ट्रपति बने हैं? ये कल क्वेश्चन मैंने कराया था आपको, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और मुझे उम्मीद है कि सभी इस क्वेश्चन का आंसर दोगे और उम्मीद करता हूँ कि सभी को ये वीडियो समझ में आ रही हो। चलो मैं लेता हूँ आपसे विदा, tata bye bye and take care.